कोई भी बीमारी तब बहुत ज़्यादा खतरनाक को जाती है जब उससे कई सारे लोग एक साथ बीमार पढ़ने लग जाते हैं और हमारे हेल्थ केर सिस्टम्स इतने सारे लोगों का एक साथ इलाज करने में सक्षम नहीं होते हैं कोई हॉस्पिटल उतने ही लोगों को ट्रीट कर सकता है जितने कि उसके पास बेड्स हैं माल लीजिए आपके लोकल हॉस्पिटल में किसी समय इतने बेड्स उपलब्ध हैं इन में से कुछ बेड्स अन्य बीमारियों से ग्रिसीत मरीजों से अल्ड़ी भरे हुए हैं और यह ग्रीन डॉट एक स्वस्थ व्यक्ति को रेप्रेजेंट करती है जो की रोज की तरह पब्लिक ट्रांस्पोर्ट का यूज करते हुए अपने आफिस जाता है जहां उसे किसी अन्य व्यक्ति से COVID-19 का संक्रमन हो जाता है पर उसे तुरंथ अस्वस्थ महसूस नहीं होता और ऐसा भी हो सकता है कि उसे कई दिनों तक अस्वस्थ महसूस ना हो इसलिए वह बाद में कोई शादी अटिन करने जाता है जहां वह बिना जाने दो या तीन लोगों को संक्रमित कर देता है इन में से जारतर लोगों को अपेक्षाक्रत माइल केसिस जैसे साधारन सर्दी जुखा मी होगा पर उन में से कोई व्रद व्यक्ति भी हो सकता है जिसका केस सीवेर होने के चांसेज जादा है और उसको हॉस्पीटल जाना ही पड़ेगा पर ये तीन जो की सारे ही संक्रमित हैं पर अस्वस्थ महसूस नहीं कर रहे हैं ये फिर से बाहर जाते हैं पब्रि इसी समय में इस प्रॉसेस से हॉस्पीटल जाने वाले मरीजों की संख्या बढ़ती ही चली जाएगी देखते ही देखते है संख्या हॉस्पीटल में बेड्स की क्षमता से ऊपर चली जाएगी और इस्थिती विकट हो जाएगी ऐसे में critical cases से deal ही नहीं किया जा सकता और कु सीवियर केसिस की संख्या सौ से पांच हजार पहुशने में दो हफ्ते से भी कम समय लगा इतने सारे लोग मारे गये क्योंकि उनको होस्पीटल में भरती ही नहीं किया जा सका ध्यान रहे कि हम केवल सीवियर केसिस में उच्छाल की बात कर रहे हैं लेकिन इस उच्छाल का म गया जरूरी मौतों को रोकने के लिए सबसे ज्यादा अगर कोई काम कर सकता है तो वो हैं ऐसे लोग इसका मतलब हम सब वाइरस के संक्रमन को रोकने के लिए आपको ऐसे एक्ट करना होगा जैसे आपके पास ओलेडी वाइरस है पबलिक ट्रांसपोर्ट को कम से कम यूज क करके भीडभार की जगहों और सामोहिक समारोहों में ना जाकर आप संक्रमन पाने और फैलाने दोनों के चांसे कम कर देते हैं इसी को सोशल डिस्टेंसिंग बोलते हैं अगर हम में से अधिकतर लोग ऐसा करते हैं तो हम वाइरस को रोक तो नहीं पर धीमा जरूर कर सकते है इसके बावजूद समय के साथ कई लोग इस बीमारी से गरसित होते जाएंगे लेकिन रोजाना आने वाले सीवर केसिस की संख्या अपेक्षाकरत कम बनी रहेगी जिससे स्वास्त सेवाओं पर क्षमता से ज़्यादा बोज नहीं पड़ेगा यह लाइन पैटर्ण अब फ् सबी सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखे हैं और इसी लिए दुनिया भर के एक्सपर्ट्स फ्लैटिन दग कर्व की बात कर रहे हैं सन 1918 में ऐसा ही एक उधारंड कि स्पैनिश फ्लू के फैलने पर सामने आया था यूएस के दो शहर फिलिदेलफिया और सेंट लूइस फ परेट को काफी प्रिस्टीजियस और उनके सैनिकों के सम्वान के लिए जरूरी बताकर कैंसल करने से मना कर दिया लगभग दो लाख लोगों ने इस फरेट को अटेंड किया वहीं से 1400 किलोमीटर दूर इस्टेट सेंट लूइस में लोगों में फ्लू के सिंटम्स मिलने के दो दिन के अंदर ही अधिकारियों ने स्कूल्स, थियेटर्स, बार्स, यहां तक की चर्चेश भी बंद करा दिया हैं फिल्डिल्फिया में परेट को अटेंड करने वाले हजारों लोग स्पेनिश फ्लू की चपेट में आ गया है वहाँ पर मरीजों की संख्या और इनके चेनरियों यहां हमारे सामने अंतर इस बास से नहीं पड़ेगा की आख कोई यह होगी या नहीं बलकि इससे की आख कोई यह डिसीज कब होगी यह वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे sunday को लाईक करें और झावाश चाहश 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 कर दो